अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज़, मैं haris azmi प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर मैंने बहुत सारी खबरें सुनानी हैं आपको, थोड़े से टाइम में ज़्यादा कवर करने की कोशिश करता हूँ। दो खबरें उलझन वाली हैं। एज़ you know आपका रूलिंग प्लैनेट 30 अक्टूबर से रेट्रोग्रेड है, मार्स 10 जनवरी 2023 तक रेट्रोग्रेड रहेगा। उसकी रेट्रोग्रेशन आपके फर्स्ट हाउस को और आपके एट्थ हाउस, सिक्स हाउस को ट्रबल देगी। रेट्रोग्रेशन ऑफ रूलिंग प्लैनेट जब भी होता है तो जो फितरी सलाहियतें हैं उनमें थोड़े अप्स एंड डाउन्स आएंगे। फितरी सलाहियतों में as you know Scorpios are so creative, very efficient and उसके अलावा भी जैसे ज़हनी कारकर्दगी इनकी शार्प होती है, designing, trend setting, creations, discoveries, inventions, ये सब स्कॉर्पियोज़ बहुत आराम से, यानी कि फ़ितरी सलाहियतें उधर काम करती हैं। चीज़ों को, राज़ों को पता करना, चीज़ों की डेप्थ तक जाना। आम लोग अगर 10 सवाल में किसी अमर की तह तक पहुंचते हैं तो स्कॉर्पियोज़ 5 सवालों में ही वहाँ पहुँच जाएंगे। लेकिन जब मार्स रेट्रोग्रेड होता है तो इनकी इन सलाहियतों में थोड़े हिजान आता है, थोड़ी कमज़ोरी आती है। एंड फिर ये सिक्स एंगल का भी रिप्रेजेंटेटिव है, तो इससे फिज़िकल हेल्थ भी थोड़ी लेथार्जिक होने लगती है। ये एक पहलू है, लेकिन एक बात समझिए, मार्स तकरीबन 2 साल के बाद रेट्रोग्रेड हुआ। 2 साल तक मार्स ने इन्हें भरपूर सपोर्ट किया, जिस्मानी कुव्वत, medical abilities, organ performances, mind skills, खाना पीना, मौसम, ये सब इनके फेवर में रहे 2 साल तक। अब अगर 2 महीनों के लिए ये थोड़े कमज़ोर हुए हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं कि 2 साल की कमाई 2 महीनों में उड़ाई, ऐसा ना करें। आपको अपनी सलाहियतों को उसी मोमेंटम से जनरेट करने के लिए अगर अच्छा थोड़ा ज़्यादा काम करना पड़ रहा है, थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना पड़ा तो रख लीजिए, ताकि कोई कमी ना आए, चीज़ें उसी तरह अपग्रेड होती रहे। तो बहरहाल मार्स रेट्रोग्रेड। और दूसरी खबर ये है कि 8 नवंबर को चांद ग्रहण है। इसका वैसे तो तज़किरा पिछले हफ्तों से ही शुरू हो चुका है एंड उस तज़किरे की वजह से आपके पास काफ़ी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन इवेंट 8 नवंबर को होगा एंड क्योंकि वो आपके सिक्स एंगल का, नाइन्थ एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है चांद, तो उसकी वजह से थोड़ी spiritual side ups and downs का शिकार हो सकती है, थोड़ा मूड स्विंग हो सकता है, बड़ों के साथ थोड़े ताल्लुकात कमज़ोर पड़ सकते हैं एंड उस तरह की ऐसी चीज़ें जिसमें आपको अपनी रूटीन लाइफ को जारी रखना थोड़ा इरिटेटिंग लगे, आपको लोगों के रवैये अच्छे ना लगें, आपको लोगों की नसीहतें अच्छी ना लगें, this is possibility. As a Scorpio ये आपके रिलेशनशिप पर भी थोड़ी कमज़ोरी डालेगा एंड सेवन्थ एंगल पर है आपके लिए, तो उस रिलेशनशिप की कमज़ोरी को भी ओवरकम करने के लिए मैं एंड पर रेमेडी दे दूंगा। ये आखिरी अजीब खबर थी, अब अच्छी खबरें सुनिए। मरकरी आपके लिए फर्स्ट एंगल पर है, this is ideal. इसकी वजह से बहुत सारी अक्ल व ज़हानत, communication skills, politeness, humbleness, एक्सप्लेनेशंस ये आपको मिलती रहेंगी, आप अच्छे तरीके से कम्युनिकेट कर सकेंगे, मैजिकल इम्पैक्ट आएगा। उसकी वजह से जो जो रिश्तेदारी के प्रॉब्लम chand grahan से हो सकते थे वो नहीं आएंगे। एंड सूरज भी आपके पहले ही घर में है, that is ideal situation. सूरज और मरकरी एक तो दोनों बड़े अच्छे दोस्त हैं जो आपकी अक्ल व ज़हानत, कंसंट्रेशन, फैसला करने की सलाहियत, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, शख्सियत का निखार, इंटरनली भी एंड एक्सटर्नली भी। एक्सटर्नली आपकी अपीयरेंस अच्छी होगी एंड इंटरनली आपके अंदर से इरादे अच्छे होंगे, नीयतें अच्छी होंगी, परफॉर्मेंसेज अच्छी होंगी। ये दोनों चीज़ें सन और मरकरी के आपस में इकट्ठा होने से आपको मुयस्सर रहेंगी। तीसरी खबर ये है कि आपका सैटर्न डायरेक्ट हो चुका है फोर्थ एंगल पर। इस वक्त प्रॉपर्टी में ख़रीदो फरोख्त करना अच्छा रहेगा। मार्स जब रेट्रोग्रेड हो जाए तो अमूमी तौर पर ये मना कर दिया जाता है astrology में कि आपको प्रॉपर्टी में लेन देन नहीं करनी चाहिए, कंस्ट्रक्शन नहीं करनी चाहिए, घर नहीं तब्दील करना चाहिए। बट जब सैटर्न फोर्थ एंगल पर हो तो this is experience based prediction कि आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अलबत्ता प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हुए डॉक्यूमेंटेशन का आपको खुसूसी ध्यान करना होगा। वर्बल डिसीजंस ना लीजिए, जो अनरियलिस्टिक टाइप के सौदे होते हैं, जैसे जो हवाओं में ही बातें करते हैं, हकीकत में कोई प्रॉपर्टी इन्वॉल्व नहीं होती, सिर्फ वो जो ऊपर से गैम्बलिंग करते हैं वो मत करिए। उस तरह की चीज़ें मुनासिब नहीं हैं। स्टॉक एक्सचेंज में भी अप्स एंड डाउन्स लगे रहेंगे। जो लोग स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड हैं वो बड़े मोहतात अंदाजे से प्रॉपर कैलकुलेशंस के बाद अपनी इन्वेस्टमेंट करें या फिर उन्हें आ, कुछ अरसे तक के लिए रुकना ही चाहिए। वीनस जो है वो इस वक्त थोड़ी कमज़ोर हालत में सूरज के साथ होने की वजह से, फर्स्ट एंगल पर होने की वजह से उसने जज्बाती कैफियत में बहुत ठहराव पैदा किया हुआ है, बट सूरज के साथ वो कम्बस्ट हो जाता है, तो ना इस वक्त अच्छा रिजल्ट दे रहा है ना बुरा रिजल्ट दे रहा है। आप उसमें से तो कोई चीज़ हासिल नहीं कर सकेंगे। मरकरी बहुत अच्छा, सैटर्न बहुत अच्छा, सन बहुत अच्छा, चांद को ग्रहण है एंड मार्स रेट्रोग्रेड है। सो ऑलमोस्ट सेवन प्लैनेट्स में से फोर अच्छी फॉर्म में है, दो नुकसानदेह फॉर्म में है और एक न्यूट्रल है। तो इसको आप एक एक लेवल ही समझिए। अगर आप फाइट देना चाहें तो इस सारी सिचुएशन को आप प्रॉपरली फाइट दे सकते हैं। बट अगर आप अपने अंदर कमज़ोरी महसूस करें, ज़्यादा ही कमज़ोरी महसूस करें और नुकसानात का अंदेशा पैदा हो जाए या बेइज्जती का अंदेशा पैदा हो जाए या बीमारी का अंदेशा पैदा हो जाए, तो आपको सूरह शम्स पढ़नी चाहिए पाँच दिन में एक दफ़ा, पाँच टाइम्स इन वन डे, मतलब पाँच दफ़ा एक दिन में, सॉरी मैंने उल्टा कह दिया, पाँच दफ़ा पढ़नी है एक दिन में और किसी भी टाइम पर पढ़ सकते हैं। एंड साथ में एज अ स्कॉर्पियो रूबी पहन सकते हैं, ओपल पहन सकते हैं, इवन ब्लू सफ़ायर भी पहन सकते हैं। अगर आपकी उम्र 25 से 35 साल के दरमियान है तो 8 से 10 कैरेट आप स्टोन पोटेंसी या वेट इख्तियार करें, वो आपके लिए मुफीद रहेगा। अगर आपने ऑलरेडी पहना हुआ है एंड उसके बावजूद प्रॉब्लम्स होती हैं तो फिर ज़्यादा टाइम ज़ाया ना करें, फिर अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस की तरफ जाइए ताकि आप ये फाइंड आउट कर सकें कि प्रॉब्लम कहाँ से है।
पर्सनल कैलकुलेशन, अ, के लिए ये नंबर नीचे चलते रहते हैं, आप इन पर राब्ता करके अपने लिए टाइम ले सकते हैं। वो फ्री फोरम नहीं है स्कॉर्पियोज़, लेकिन उस, अ, अ, अपनी पर्सनल कैलकुलेशन में आप बहुत कुछ फाइंड आउट कर जाएंगे, अपनी वीकनेसेस, अपने गोल्डन सीजन्स, अपने इश्यूज़, अपनी सेंसिटिविटीज़, उन्हें रिकवर कैसे करना है, ये सब पता लग जाता है। That's all from my end Scorpios. अगले हफ्ते से खुशखबरियाँ सुनाऊंगा, इस हफ्ते तक बुरी खबरें थी, अगले हफ्ते चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। अगले हफ्ते तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अगर मेरी ये कोशिशें, अगर मेरी ये रिसर्चेज़ आपकी ज़िंदगी में इतना सा भी फ़ायदा पैदा कर रही हैं तो अपनी दुआओं में मुझे और मेरी टीम को याद रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप लोगों की सब्सक्रिप्शन हमारी हौसला अफजाई की वजह बनती है। अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह निगहबान।